स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल T4 Technology में आज हम करने वाले हैं Redmi A1 की Unboxing जो की एक budget phone और एक सबसे latest phone है पुजा को देखते वे company ने एक budget phone launch कर दिया है जो की सारे segment के हिसाब से अभी तक का सबसे अच्छा phone है ये जो की अपने budget में काफी विक्रा है market में तो चलिए शुरू करते हैं इसके unboxing और देखते हैं phone और features को तो दोस्तों हमने कर दिया phone को unbox तो यह रहा आपका smartphone साथ में आपको एक मिलता है V8 cable साथ में आपको मिलता है charging adapter और यह एक मिलता है इजक्टर टूल बाकी box में कुछ भी नहीं है तो हम लोग आप करते हैं phone को unwrap और देखते हैं कि phone का company ने क्या लुक दिया है company ने यह model तीन color में launch किया है एक green एक light blue और एक black color में तो यह है अपने पास light green color का phone company ने इसको पीछे की और से जो दिया है यह एक leather के finishing में बोला है तो यह देखने में आपको leather का look जैसा बनाया गया है company ने यह phone देखने में यह आपको matte finish भी है leather finish भी है अगर आप सो बारिकी से गौर से देखेंगे तो यह आपको लगेगा texture type अगर आप देखें मैं जूम करके आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं यह लगेगा आपको texture type finishing में है यह leather है यह company ने अपना brand नेम वेगर है सकती है तो यह है इसकी complete look अगर आप बात करते हैं इसके अब back side में तो यहाँ पर company ने यह आपको dual camera with flush दिया है अगर left side में देखते हैं तो left side में आपको मिलता है power button volume plus minus नीचे की और आप देखिए तो नीचे की और आपको microphone type C sorry V8 charger 3.5 mm का jack दिया है उपर की और आपको company ने इसमें speaker दिया है बाकी इसकी अगर आप display की बात करते हैं तो इसमें आपको company ने water drop display दिया है अब हम लोग करते हैं phone को on तो इसके display की तो इसका display size आपको है 6.52 SD plus display है जो कि company ने बोला है कि यह scratch resistance display है और इसमें आपको 120 Hz का touch sampling rate है और इसमें 400 nits के आपको दिया गया है और इसके resolution की बात करें तो यह solar hunt 100 into 720 का resolution है और इसके screen ratio के बात करें तो यह 20 into 9 की screen ratio में है यह बात करते हैं अगर इसके setting के UI और OS के बात करते हैं तो इसमें Redmi ने अपना UI दिया है साथ में android 12 तो दिया है लेकिन इसके साथ में company ने इसमें go edition दे दिया है मतलब कि यह android 12 है साथ में यह go edition है और इसके processor की बात करते हैं तो इसमें mediatek का सबसे सस्ता chipset mediatek helio A22 लगाया गय अगर इसके RAM ROM की बात करें तो इसमें आपको 2GB RAM 32GB ROM है साथ में अगर इसमें आप max expandable memory 512 MB तक का लगा सकते हैं मतलब कि यह tri slot के साथ बनाया गया दो nano sim और एक आप sd card लगा सकते हैं अगर आप तीनों लगाते हैं तो यह काम करेगा फोन की अगर weight की बात करें तो फोन 5000 mAh battery के साथ बनाया गया है तो 5000 mAh battery है तो थोड़ा weight रहेगा यह 192 gram के साथ बनाया गया है और अगर इसके charging capacity की बात करें तो charger company ने 10W का दिया है आपको फोन लेने समय रिव्यू देखने समय यह ध्यान रखना कि फोन की price range बहुत कम है य इसके हिसाब से फोन काफी बहतर बनाया गया है साथ में इसमें यह 4G है dual holty के साथ Bluetooth वर्जन की बात करें तो Bluetooth वर्जन भी इसमें आपको 5.0 दिया गया है जो कि एक latest Bluetooth वर्जन है इसमें OTG supportable भी है और अगर आप इसके camera setup की बात करते हैं तो company ने बोला है कि यह back side में dual camera है जो कि 8 megapixel का dual camera साथ में आपको 2 megapixel का with flush के साथ है front camera की बात करते हैं तो front camera आपको 5 megapixel का दिया गया है camera setup की बात करें तो company ने इसमें वीडियो, photo, portrait और more mode दिया more में आपको short video, time lapse और editing वगर दिया अगर photo section की बात करते हैं तो चलिए हम लोग एक photo क्लिक करके इसके testing कर लेते हैं साड़े 6000 के price range के इसाब से company का testing जो है अच्छा जा रहा है, फोन का अगर आप देख पा रहे हैं तो मैं आपको zoom करके दिखाने कोशिश करूँगा यह phone का जो camera की quality है बहतर है, अपने price range के इसाब से बहतर quality दे रहा है, back look मुझे काफी पसंदा रहा है जो की Oppo के App 17, F21 Pro के जैसा यह look दिया है, जो की आपको leather texture design में दिया गया है, तो overall यह phone काफी बहतर है अपने price range के इसाब में साड़े 6000 में 232, 5000 battery, dual camera, android tool के साथ यह phone overall बहुत अच्छा है, जिनका price range साड़े 6000, 7000 में एक अच्छे brand के साथ जाना है, तो वो यह Redmi A1 को ले सकते हैं, धन्यवाद, कैसा लगा आपको यह सब कुछ, हमें comment section में करके बता है, अगर आप हमारे channel पर नए है, तो channel को subscribe करना ना लाइक करे, comment करे, share करे, thank you